जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं डेली की तरह कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले आर्मी की, चाहे आप किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। इसी तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे केवल इतना बताना चाहता हूं कि 8272029919 मेरा whatsapp नंबर, अगर आपके पास में कोई भी इंडियन आर्मी का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर पड़ा हुआ है या फिर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप इस whatsapp नंबर पे हमें हाई लिख के भेजें, हम आपसे जल्दी ही कांटेक्ट करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं आज के अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number 1, what is the capital of Manipur? Manipur की राजधानी क्या है? तो दोस्तों ऑप्शंस आपके सामने हैं, इम्फाल, आइजोल, दिसपुर और कोहिमा। तो आपको बताना है कि इनमें से मणिपुर की जो राजधानी है वो कहाँ पर है। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि मणिपुर की राजधानी है इम्फाल में। और आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूं कि मेरी लास्ट जो पोस्टिंग थी वो भी इम्फाल में ही थी और मैं इम्फाल में रह चुका हूं, ठीक है। तो मणिपुर की राजधानी कहाँ पर है दोस्तों? इम्फाल में। अब आती है दूसरी, इनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं जब यहाँ पर ऑप्शन में दिए गए हैं। तो आइजोल कहाँ की राजधानी है? मिजोरम की, ठीक है। उसके बाद में आता है दोस्तों दिसपुर। दिसपुर कहाँ की राजधानी है? आसाम की। और नागालैंड की राजधानी है कोहिमा, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है मणिपुर की राजधानी, तो ऑप्शन ए यानी कि इम्फाल इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2, गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद कराया गया? ठीक है, ऑप्शन है 1947, 1950, 1961, 1965। तो गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद कराया गया था? गोवा को पुर्तगालियों से आज़ाद कराया गया था 1961 में। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 3, the first Indian governor general of independent India was. स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर, प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? ठीक है, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? यहाँ पर क्वेश्चन पर ध्यान देना, ठीक है। तो दोस्तों स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्न-, गवर्नर जनरल थे सी राजगोपालचारी, ठीक है। तो ऑप्शन ए, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 4। Question number 4 है दोस्तों, 1556 में पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? In 1956 the second battle of Panipat was fought between, ठीक है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, आपको जल्दी से बताना है कमेंट बॉक्स में कि पानी की, सॉरी, पानीपत की जो दूसरी लड़ाई हुई थी 1556 में वो किसके बीच में लड़ी गई थी। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 4 का सही आंसर आपका हेमू और अकबर, ठीक है। ये लड़ाई जो थी वो हेमू और अकबर के बीच में लड़ी गई थी, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि दोस्तों इस वीडियो का एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सभी क्वेश्चंस जो मैं आपको अपनी वीडियो में लेकर आता हूं, मैं आपको कई बार बता चुका हूं, ये सभी क्वेश्चंस आपके Indian Army के एग्जाम में पहले कभी ना कभी पूछे जा चुके होते हैं। तो एक एक क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव है दोस्तों, Bhakra Nangal dam is situated on bank of on which river, ठीक है। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर स्थित है? सतलज में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? Who discovered the electron, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन की खोज की थी दोस्तों अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में जे जे थॉम्सन ने। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। 1897 में इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seven, who climbed Mount Everest 25 times. तो दोस्तों क्या आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या आपको पता था कि कोई ऐसा भी इंसान है जो माउंट एवरेस्ट के लिए 25 टाइम्स चढ़ चुका है, ठीक है। तो माउंट एवरेस्ट पर 25 बार चढ़ाई किसने की है? तो दोस्तों माउंट एवरेस्ट पर 25 बार चढ़ाई किसने की है? कामी रीता शेरपा, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और ये किस देश के रहने वाले हैं? नेपाल के। कामी रीता शेरपा, इन्होंने दोस्तों माउंट एवरेस्ट पर 25 बार फतेह हासिल की है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बहुत ज़्यादा ध्यान से आप अपने दिमाग में जो है वो बिठा लेना। क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, the study of kidney known as, गुर्दा के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों गुर्दा के अध्ययन के लिए किस नाम से जाना जाता है, आपको इस क्वेश्चन में बताना है। तो दोस्तों गुर्दे के अध्ययन के लिए जाना जाता है नेफ्रोलॉजी। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, और क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? Which gland of the human body is called master gland. तो दोस्तों पिट्यूटरी ग्रंथि यानी कि पीयूष ग्रंथि के लिए मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों, which element is present in maximum quantity in the sun. सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में रहता है? तो दोस्तों सूर्य में जो सर्वाधिक मात्रा में जो भी एलिमेंट रहता है उसका नाम है क्या? हाइड्रोजन गैस, ठीक है। हाइड्रोजन गैस जो है वो सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में रहती है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर इलेवन, Where are red blood cells made? लाल रक्त कणिकाएं कहाँ बनती हैं? तो दोस्तों लाल रक्त कणिकाएं बनती हैं बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा में। तो क्वेश्चन नंबर 11 का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 12, who discovered the Harappa civilization in 1920? दो उन्नीस सौ बीस में हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो दोस्तों 1920 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की जो है वो खोज की थी। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर 12 का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 है दोस्तों हमारा, तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ? When did the second battle of Tarain take place? ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों, तो आपको बताना है कि तराइन का जो द्वितीय यानी कि सेकेंड बैटल हुई थी वो कब हुई थी। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि तराइन का जो द्वितीय युद्ध हुआ, द्वितीय युद्ध हुआ था वो पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में हुआ था और ये नाइनटीन सॉरी 1192 यानी कि 1192 में लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 है दोस्तों, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? What is normal human blood pressure? ठीक है, मनुष्य का जो सामान्य रक्तचाप यानी कि ब्लड प्रेशर होता है वो कितना होता है? तो सामान्य यानी कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है दोस्तों एक मनुष्य का 120 से 80। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है हमारा, मलेरिया किस मच्छर से होता है? ठीक है, ऑप्शन है आपके सामने। तो मलेरिया दोस्तों होता है फीमेल एनोफिलीज यानी कि मादा एनोफिलीज के काटने से। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपके लिए वीडियो अच्छी लगी होगी और आप डेली डेली जो हम पीडीएफ अपलोड करते हैं अपने Telegram Group Channel में उसको आप डाउनलोड कर रहे होंगे। तो पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कर दिया करें, जिससे उनके लिए भी इस पीडीएफ से कुछ लाभ प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों ये हमारा whatsapp नंबर है, आप इस पर अगर कोई भी आपके पास में पेपर पड़ा है तो आप हमें भेज सकते हैं। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।